नमस्कार केंद्र की मोधी सरकार अब ड्राइविंग लाइसेंस को भी आधार से जोडने की तैयारी कर रही है कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने देहरादून में कहा कि उन्होंने इस बारे में सड़क परिवहन मंत्री नितिन गड़करी से भी बात की है रविशनकर प्रसाद ने कहा कि driving license को आधार के साथ चोडने से सड़काद से करके भागने वालों को पकड़ा जा सकेगा साथ ही शवाग पीकर गाड़ी चला कर भागने वालों के खिलाफ भी कानूनी कारवाय की जा सकेगी उन्होंने कहा कि कोई शाक्स अपना नाम बदल सकता है लेकिन फिंगर प्रिंट नहीं बदल सकता ऐसे ही देश दुनिया की तजा खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद